तो I hope आप लोगों को पिछले वीडियो के अंदर टेबल्स क्रिएट करना आ गया होगा HTML के अंदर। आज की इस वीडियो में हम लोग CSS के अंदर टेबल्स को स्टाइल करके देखने वाले हैं। हम लोग बनाने वाले हैं कुछ खूबसूरत टेबल्स जिसके थ्रू आप लोग अपनी जो भी डेटा को स्टोर करना चाहते हो, आप लोग डेटा को रिप्रेजेंट करना चाहते हो, वो आप अच्छे वे में कर सकते हो। सबसे पहले हम लोग बेसिक स्टाइलिंग के बारे में जानेंगे एंड उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा एडवांस लेवल चीज़ें भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग करेंगे अपनी स्टाइल डॉट CSS के अंदर जो भी स्टाइलिंग करनी है हम लोगों को। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये कोड कुछ हम लोगों को ऐसा दिख रहा है, हम लोगों को जो भी हमारा जो भी डॉक्यूमेंट है वो कुछ ऐसा तरीके का हम लोगों को दिख रहा है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको थोड़ी सी स्टाइलिंग देने वाले हैं। सबसे पहले जो चीज़ हम लोग इसको देंगे वो रहेगी टेबल को बॉर्डर देना। अब मैं क्या करूँगा, टेबल लिखूंगा यहाँ पे, क्योंकि मैं टेबल टैग को टारगेट कर रहा हूँ एंड उसको मैं बॉर्डर्स प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे मैं बॉर्डर लिखूंगा, बॉर्डर, उसके बाद मैं लिखूंगा टू पिक्सल्स सॉलिड ब्लैक। अब बॉर्डर्स बनाना आप लोगों को आता है, आप लोगों ने पिछले वीडियोस को ध्यान से देखा है, मुझे पता है। अब आप लोगों को क्या करना है, टेबल्स के अंदर बॉर्डर्स लगाने हैं, तो वो चीज़ भी आप लोग सिमिलरली करोगे। लेकिन अगर मैं इसको सेव करता हूँ तब आप लोग देखोगे यहाँ पे इसकी जो सिर्फ आउटर लेयर है उसके अंदर ही हम लोगों को बॉर्डर देखने को मिला है। तो टेबल टैग क्या है, टेबल टैग इन सब का पूरा का पूरा एक पेरेंट टैग है। ये हमारा सबसे आउटर टैग है जिसके अंदर हम लोग जो भी टेबल को क्रिएट करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें हम लोग टेबल टैग के अंदर लिखते हैं। लेकिन अगर हम लोगों को इसको स्टाइल करते हैं ना, तो जो बॉर्डर होता है वो सिर्फ इसके आउटर पे ही लगेगा। अगर हम लोगों को इसको जो टी आर टैग्स हैं हमारे और जो T H tag, T D tag है, इन सबको अगर बॉर्डर्स देने हैं तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इन सबको भी बॉर्डर्स प्रोवाइड करेंगे सेपरेटली। अब उसको सेपरेटली अगर मैं इसको कॉपी पेस्ट करके लिखूँ एंड उसको सिर्फ टेबल की जगह टी एच लिख दूँ, टी आर लिख दूँ, टी डी लिख दूँ, वो चीज़ भी सिमिलर होगी हम लोगों की। अगर आप लोग चाहते हो वो चीज़ करना तो आप लोग वो चीज़ कर सकते हो। लेकिन हमारे पास एक शॉर्टकट होता है, मैं यहाँ पे कोमा डाल के जिन जिन टैग्स को मैं सेम स्टाइलिंग देना चाहता हूँ मैं उन सब के आगे ये चीज़ डाल दूंगा, T H, T R, T D. तो मैंने यहाँ पे सभी के आगे ये चीज़ डाल दी एंड आप लोग देखोगे अपनी वेबसाइट के अंदर अब हम लोगों को जो भी हमारा डेटा है वो अलग अलग बॉर्डर्स के अंदर दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि हम लोगों ने सभी टैग्स जो भी हम लोगों को जिनको बॉर्डर्स प्रोवाइड करना था, सब सपोज करो सबसे पहले हमारे पास एक टी आर टैग था, तो टी आर टैग के अराउंड एक बॉर्डर है हमारे पास। अब उसके जो भी टी एच टैग्स थे उसके अराउंड हमारे पास एक बॉर्डर है, जो टी डी टैग्स थे उनके अराउंड हमारे पास एक बॉर्डर है। तो हम लोगों ने सभी को बॉर्डर्स प्रोवाइड कर दिए हैं एक सिंगल स्टाइलिंग की मदद से। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको थोड़ा सा और स्टाइल करके देखने वाले हैं। हम लोग क्या करेंगे, इसको एक बैकग्राउंड कलर प्रोवाइड करेंगे। बैकग्राउंड कलर अगर मैं चाहूँ तो सिर्फ टेबल को भी प्रोवाइड कर सकता हूँ, लेकिन अगर हम सबको भी प्रोवाइड करेंगे तब भी कोई ज़्यादा दिक्कत रहने नहीं वाली है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको मैं एक बैकग्राउंड कलर प्रोवाइड करता हूँ ब्लू कलर का, ठीक है। उसके बाद मैं इसको सेव करता हूँ एंड देखते हैं हमारी वेबसाइट के अंदर। तो यहाँ पे आप लोगों को एक ब्लू कलर की टेबल दिख रही होगी जो कि दिखने में कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही है। मैं इसके कलर को थोड़ा सा चेंज करता हूँ, मैं इसको येलो कर देता हूँ। अभी देखते हैं हम लोगों को, अभी थोड़ी सी अच्छी टेबल हम लोगों को देखने को मिल रही है। अब हम लोग चाहते हैं तो इसको और थोड़ी सी हम लोग स्टाइलिंग दे सकते हैं। इसके अंदर हमारे पास और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है बॉर्डर्स के अंदर जो कि आप लोग इस केस में यूटिलाइज कर सकते हो। जैसे कि हमारे पास एक बॉर्डर कोलैप्स नाम की प्रॉपर्टी होती है। अब ये क्या करती है, अगर मैं इसको border collapse is equals to collapse कर दूं तब आप लोग देखोगे कि यहाँ पे हम लोगों को पहले तो सेपरेट बॉर्डर्स दिख रहे थे। अगर मैं इसको दोबारा से लेके जाता हूँ या फिर मैं इसको क्या करता हूँ, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, तब आप लोग देखोगे कि यहाँ पे हम लोगों को पहले सेपरेट बॉर्डर्स दिख रहे थे, लेकिन जो बॉर्डर कोलैप्स की प्रॉपर्टी है वो क्या करती है, अगर आप लोगों के जो दो बॉर्डर्स है वो सामने सामने आ रहे हैं उसको वो कोलैप्स कर देती है और उसको एक ही बॉर्डर बना देती है। तो ये प्रॉपर्टी आप लोग तब यूज़ कर सकते हो जब आप लोगों को जो भी टेबल है उसके अंदर डेटा बहुत ज़्यादा है एंड अगर आप लोग चाहते हो कि सिंगल सिंगल बॉर्डर्स ही इन टेबल्स के बीच में देखने को मिले, तो अभी आप लोग इस वाली प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हो एंड आप लोग इस टेबल को एक अच्छे वे में रिप्रेजेंट कर सकते हो। ये वाली प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है अगर आप लोग टेबल्स को रिप्रेजेंट करते हो एंड ये चीज़ आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आनी चाहिए। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, थोड़ी सी विड्थ और हाइट के साथ खेलने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, टी एच टैग को अब की बार सेपरेटली टारगेट करेंगे। टी एच टैग को हम लोगों ने सेपरेटली टारगेट किया एंड उसके बाद मैं इसको एक विड्थ प्रोवाइड करूंगा। यहाँ पे इसको विड्थ प्रोवाइड करूंगा लगभग लेट्स से मैं इसको हंड्रेड पिक्सल्स की विड्थ प्रोवाइड करता हूँ एंड लेट्स सी की क्या दिखता है हम लोगों को। अभी हम लोगों ने टी एच टैग को हंड्रेड हंड्रेड पिक्सल्स की जो भी विड्थ दी थी, जैसे कि हम लोगों ने टी एच टैग को दी, अब उसने सेम जो विड्थ है उसके टी डी टैग्स को भी दे दी, क्योंकि आप लोगों को जो टी एच टैग है वो आप लोगों का जो भी हेडिंग टैग है, अब उसके अंदर जो भी आप लोगों के कॉलम्स आएंगे उनकी भी विड्थ सेम रहेगी। तो ये चीज़ सिमिलर है अगर आप लोग अगर टी एच को जो भी स्टाइल्स देना चाहते हो, अगर आप लोग टी डी और टी एच को दोनों में से किसी को भी दोगे उसकी जो भी विड्थ और हाइट है तो वो चीज़ दोनों के अप्लाई होगी। यहाँ पे अगर मैं इसकी हाइट देता हूँ, सपोज करो मैं इसको हाइट देता हूँ अराउंड फोर्टी पिक्सल्स की, ठीक है, फोर्टी पिक्सल्स की अगर मैंने इसको हाइट दी, शायद फोर्टी पिक्सल्स थोड़ा सा कम है, इसको मैं थोड़ा सा ज़्यादा देता हूँ हंड्रेड पिक्सल्स के अराउंड, ठीक है। अब मैंने इसको हंड्रेड पिक्सल्स दी एंड मैंने इसको सेव नहीं किया, ठीक है, मैं इसको सेव किया एंड देखो आप लोग, अभी आप लोगों को सिर्फ टी एच के अंदर हाइट देखने को मिल रही है, क्योंकि विड्थ के अंदर आप लोगों की जो भी कॉलम की विड्थ है वो भी सिग्निफाई होती है। अब ये जो बॉर्डर है वो ऐसे करके ऐसे तो जाएगा नहीं, वो चीज़ ऐसे की ऐसे ही जाएगी सीधी की सीधी। तो अगर आप लोग विड्थ को डिफाइन करोगे तो वो विड्थ आप लोगों की सिर्फ टी डी टैग के पास भी चली जाएगी, लेकिन जो हाइट है वो सिर्फ आपके जो भी आप लोगों के हेडिंग टैग्स है, जो भी आप लोगों ने जिस टैग को स्पेसिफिकली स्टाइलिंग दी है उसी के पास ही रहेगी। तो ये रिकमेंड किया जाता है कि आप लोग टी डी और टी एच अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो आप लोग इनको साथ में स्टाइलिंग दे सकते हो, अगर आप लोग चाहते हो इन सबको सेम स्टाइलिंग्स प्रोवाइड करना। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। आप लोगों ने विड्थ का देख लिया, हाइट का यूज़ देख लिया। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ अलाइनमेंट वाली प्रॉपर्टीज़ भी होती है, जैसे कि हमारे पास टेक्स्ट अलाइन होता था, वैसे ही हमारे पास कुछ और प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जिसके अंदर हम लोग टीडीज़ को अलाइन कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास एक अलाइन, अगर मैं इसको अलाइन करके दिखाऊं आप लोगों को, अलाइन आइटम्स सेंटर, अगर मैं इसको अलाइन आइटम सेंटर करता हूँ तब आप लोग देखोगे कि यार कुछ नहीं हुआ यहाँ पे, क्योंकि हम लोगों को इस वाली अलाइन आइटम सेंटर वाली प्रॉपर्टी है वो हमारी तब यूज़ होती है जब हम लोग एक बड़े जो भी डिस्प्ले है उसके साथ वर्क कर रहे होते हैं। लेकिन अगर मैं इसको चेंज करके टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूँ, टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूँ, तब आप लोग देखोगे कि यहाँ पे जो भी हम लोगों ने यहाँ पे लिखा था वो सारा का सारा सेंटर के अंदर आ गया। क्योंकि इसने क्या किया, यहाँ पे इस सारे टेक्स्ट को जो भी यहाँ पे चिपका हुआ था उस सारे टेक्स्ट को यहाँ पे सेंटर में अलाइन कर दिया। टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी के बारे में आप लोग जानते हो। आप लोगों ने क्या किया, यहाँ पे जो भी टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी थी वो हर एक एलिमेंट को दे दी। यहाँ पे जो भी हर एक टी डी टैग था, जो भी टी एच टैग था, उन सबके पास ये वाली जो टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी है वो चली गई है। तो आप लोग टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हो जो भी आप लोगों के टैग, जो भी आप लोगों का डेटा है उसको सेंटर करने के लिए, उसको थोड़ा सा अच्छे वे में रिप्रेजेंट करने के लिए। इसके बाद हमारे पास वर्टिकल अलाइन भी होता है जिसके थ्रू आप लोग वर्टिकली इसको अलाइन कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं इसको वर्टिकल अलाइन दूं एंड इसको मैं कर दूं, यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, मैं इसको कर देता हूँ सुपर, ठीक है। अभी देखते हैं हमारे पास क्या आ रहा है। सुपर करता हूँ तो ये क्या कर रहा है। अब आप लोगों ने सब और सब टैग के बारे में पढ़ा था, मैंने आप लोगों को बताया था जो एक हमारे पास सब टैग होता है और एक सुपर टैग होता है हमारे पास, सब टैग जिसको हम लोग कहते हैं। तो वो सब और सब टैग क्या करते हैं, अब सुपर टैग जो सब टैग होता है, एस यू पी वाला जो टैग होता है, वो क्या करता है, उस वाले टेक्स्ट को जो भी ऊपर की तरफ वो कर देता है शिफ्ट। जैसे कि हम लोगों को एक्स स्क्वायर लिखना है तो एक्स स्क्वायर के केस में वो उसको जो टू होता है उसको ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देता है। लेकिन अगर हम लोगों को एच टू ओ लिखना है तो वो टू को जो सब टैग है वो सब टैग क्या करता है, उस टू को नीचे की तरफ शिफ्ट कर देता है। तो यहाँ पे वैसे ही हम लोग अगर इस वर्टिकल लाइन के अंदर सुपर प्रॉपर्टी का यूज करते हैं तो वो क्या करता है, उसको ऊपर की तरफ पुश कर देता है। तो इस सुपर वाली प्रॉपर्टी ने क्या किया, इस वाली चीज को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया। अब हमारे पास कुछ बॉटम नाम की प्रॉपर्टी भी होती है जिसके थ्रू हम लोग इसको नीचे की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने बॉटम किया तो इसने क्या किया, इन सबको नीचे की तरफ शिफ्ट कर दिया। वैसे हमारे पास लेफ्ट भी होता है, राइट भी होता है, एंड आप लोग किसी भी तरह से इसको चेंज करके देख सकते हो। मिडल भी होता है हमारे पास, टेक्स्ट बॉटम भी होता है, टेक्स्ट टॉप भी होता है। इन सारी चीज़ों को आप लोग खुद एक्सप्लोर करके देख सकते हो। इनमें जो कुछ प्रॉपर्टीज है, जैसे कि यहाँ पे बॉटम वाली जो प्रॉपर्टी है, यहाँ पे ये वाली प्रॉपर्टी बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। लेकिन जो टेक्स्ट बॉटम वाली प्रॉपर्टीज है, आई थिंक ये सारी चीज़ें अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से काम आती हैं, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ें इस तरीके से काम में नहीं आती हैं। तो अगर आप लोगों को टेक्स्ट को अलाइन करना है, अपने जो भी टी एच टैग होते हैं, टी डी टैग होते हैं, आप लोगों की टेबल्स होती है, उनके अंदर टेक्स्ट को अलाइन करना है, तब आप लोग टेक्स्ट अलाइन और वर्टिकल अलाइन का यूज़ कर सकते हो एंड अपना जो भी डेटा है उसको अलाइन कर सकते हो। अब इसको अगर मैं चाहूँ तो अगर हमारे पास जो टी एच टैग है, अगर मैं इसको टी एच टैग है उसको मैं क्या करता हूँ, एक बैकग्राउंड कलर एक अलग कलर का दे देता हूँ। मैं इसको बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ यहाँ पे एक्वा कलर का, ठीक है। मैंने इसको एक्वा कलर का बैकग्राउंड कलर दिया एंड अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को एक अच्छी सी टेबल देखने को मिल रही है। अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को डब्ल्यू थ्री स्कूल्स की वेबसाइट पे जाके दिखाऊँ तो हम लोगों को कुछ ऐसा सा देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप लोगों ने क्या किया था, यहाँ पे कंपनी, ये कॉन्टैक्ट और कंट्री ऊपर की तरफ अलग कलर के अंदर आ रहे हैं एंड नीचे जो भी चीज़ें हैं वो अलग कलर के अंदर आ रही हैं। तो हम लोगों ने भी कुछ सिमिलर सी चीज़ करने की यहाँ पे कोशिश की है। अब यहाँ पे आप लोगों को बॉर्डर्स के साथ खेलना पड़ेगा, आप लोगों को फॉन्ट फैमिली के साथ खेलना पड़ेगा, आप लोगों को यहाँ पे अलग अलग अलाइनमेंट्स के साथ खेलना पड़ेगा। आप लोगों को इन सारी चीज़ों को खुद ट्राई करके देखना है। डब्ल्यू थ्री स्कूल्स की जो ये टेबल इन लोगों ने बनाई हुई है, आप लोगों को सेम टेबल क्रिएट करके देखनी है। आप लोग इस अल्टरनेट कलर वाली चीज़ को स्किप कर सकते हो, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे ग्रीन कलर रखना है एंड यहाँ पे व्हाइट कलर रखना है। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए एक एक्सरसाइज रहने वाली है जिसके थ्रू आप लोग सीखोगे कि कैसे आप लोग फॉन्ट फैमिली का यहाँ पे यूज़ करोगे, आप लोग कैसे बैकग्राउंड कलर्स का यूज़ कर सकते हो, आप लोग कैसे टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर सकते हो, अलाइनमेंट का कैसे यूज़ कर सकते हो, टेबल्स का कैसे यूज़ कर सकते हो, इन सारे प्रॉपर्टीज़ का आप लोग यूज़ करना सीखोगे। तो I think ये वाला जो टेस्ट है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके थ्रू आप लोग बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ को सेम टाइम पे लर्न करने वाले हो, तो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर से सीखनी चाहिए। एंड I think आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं आप लोगों को मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।